तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ कैसे आप अपने Samsung Galaxy में storage को मैनेज कर सकते हैं या फिर बोल सकते हैं कैसे आप अपने मोबाइल की storage को कम कर पाएंगे या डिलीट कर सकते हैं डेटा को। सब आपको इजी प्रोसेस बताऊंगा। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को जरूर Subscribe कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा देना ताकि ऐसी नई अपडेट यार सबसे पहले आपको मिले और हो सके मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो करें। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कैसे आप अपने Samsung Galaxy की storage को मैनेज कर पाएंगे, उसके लिए आपको जाना है यहाँ पर। अगर आपकी डिवाइस, डिवाइस की storage फुल हो चुकी है तो जैसे ही आप गैलरी में जाएंगे तो आपको यहाँ पर ऑप्शन दे देगा इनिशियल storage का। डायरेक्टली आप यहाँ पर manage storage पे पहुंच जाएंगे। अगर ऐसा ऑप्शन नहीं दे रहा है तो आपको यहाँ जाना है सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे जाने के बाद आपको नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको डिवाइस केयर का। यहाँ जाना है डिवाइस केयर में। डिवाइस केयर में storage में चले आना है। storage में जाने के बाद आप डायरेक्ट वहाँ manage storage में पहुंच जाएंगे। तो आपको इस तरीके से यहाँ पर बता रहा होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले आपको बता रहा है, जैसा कि मेरा, मेरा आप देख सकते हैं ninety nine, ninety nine point ninety, ninety nine percent मेरा यहाँ पर यूज्ड है और लगभग पूरी यूज्ड दिखा रहा है। यहाँ पर शो मोर पे क्लिक करेंगे तो पूरी डेटा आपको एनालाइज होकर मिल जाएगा। जैसे कि वीडियोस दिख रही हैं twenty seven point eighteen G B की, इमेजेस हैं eleven point twenty seven four G B का ऑडियो है, इंस्टॉलेशन फाइल है, डॉक्यूमेंट्स हैं, कंप्रेस्ड है, ऐप्स है, सिस्टम्स है, अदर फाइल्स है एंड रिसाइकिल बीन्स है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर अलग storage भी एक बता रहा है, तो वो कोई मतलब का नहीं है। नीचे की तरफ देखिए आपको कुछ नई टिप्स मिल रही हैं जो कि पहले नहीं आती थी, अभी आपको यहाँ पर मिल रही है। जैसा कि दिख रही है storage space running out, this may slow down your phone, delete some files to keep your running smoothly. तो ये आपको एक छोटा सा एक और दे रहा है इंस्ट्रक्शन कि भैया आपके डिवाइस की storage फुल हो चुकी है तो आप यहाँ पर कुछ डिलीट करें और अपने मोबाइल को स्मूथ करें। और यहाँ पर आ रहा है five point six four G B deleting old audio file. आपके पास कुछ ऑडियो फाइल है, आप इनको डिलीट कर सकते हैं। रिव्यू करेंगे तो पूरी ऑडियो फाइल खुल जाएंगी। आप इसको डिलीट करके अपनी मेमोरी यहाँ पर बचा सकते हैं। ऐसे ही नीचे आएंगे फिर बताएगा आपको बगल में सेवेंटी के बी का आपको ये दिख रहा है। अभी आपको बता रहा है कि one point four five G B के आपके पास स्क्रीनशॉट्स पड़े हुए हैं, स्क्रीनशॉट फोल्डर्स में जो कि पुराने हैं। तो आपको यहाँ पर क्लिक करके रिव्यू ओल्ड में क्लिक करने को बोलेगा, आपको सारे देख लेना है। अगर आपको रखना है तो ठीक है, अगर नहीं रखना सभी को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आप उनको कर देना है डिलीट पे। जैसे ही आप डिलीट पे क्लिक करेंगे परमानेंटली वो डिलीट हो जाएंगे और आपकी storage वहाँ पर दो जी बी कम हो जाएगी। मतलब कि डेढ़ दो जी बी की जो स्क्रीनशॉट्स है फिलहाल वो आपके कम हो चुके होंगे। तो ये आपके कम हो गए हैं, आप देख सकते हैं। उसके बाद बगल में आ रहा है two, two point zero nine G B का आपके पास डाउनलोडिंग डेटा है, तो आपको वहां पर वापस यहाँ रिव्यू पे कर लेना है। तो ये रिव्यू का जो आइटम दिया है ना बहुत शानदार है। आप यहाँ पर रिव्यू में जाके देख सकते हैं कि कुछ इंपॉर्टेंट है तो नहीं है, अगर रखना है तो ठीक है, नहीं रखना तो आप उसको भी डिलीट कर दीजिए। उसके बाद आएंगे फिर बता रहा है invisible backups for your pictures and video, select file में करो, यहाँ पर ये दिख रहा है अगर आपको नहीं करना तो छोड़ दो। और उसके बाद बता रहा है कि आप इनको थोड़ा सा वन ड्राइव और इन सबको यूज़ करेंगे तो आप उसको बचा सकते हैं। और ये बता रहा है टॉप थ्री बिगेस्ट ऐप जो सबसे ज़्यादा आपका डेटा खा रही है, तो ये तीन बिगेस्ट ऐप हैं, आप चाहें तो इनको भी अनइंस्टॉल कर सकते हैं। उसके बाद नीचे की तरफ देखेंगे आपको बता रहा है रिसाइकिल बिन में आपका eighty four, eighty five point zero five M B का डेटा है। जैसे ही वहाँ पर क्लिक करेंगे तो सारे रिसाइकिल बिन आपको बता देगा, माई फाइल की, गैलरी की, कॉन्टेक्ट की और कैलेंडर्स की सारी रिसाइकिल आपको बता देगा और सब आपको देख लेना है। अगर आपको किसी को डिलीट करना है तो आप यहाँ पर जाके डिलीट कर सकते हैं। गैलरी में जाएंगे तो गैलरी में पांच आइटम अगर डिलीट करना है यहीं से आप डायरेक्टली आप एम पी टी कर पाएंगे। कॉन्टैक्ट में जाएंगे, कॉन्टैक्ट का दिख जाएगा आपको भी, यहीं से उसको भी डिलीट कर सकते हैं। मतलब सब चीज़ें आप यहीं से मैनेज कर पाएंगे, आप यहीं पर ही मैनेज कर पाएंगे, ठीक है। अब उसके बाद आ रहा है यहाँ पर अनयूज ऐप, जो भी ऐसी ऐप है जिनको आपने यूज़ ही नहीं किया हुआ बहुत टाइम हो से थर्टी डेज़ के ऊपर, आप उनको भी डिलीट करके अपना डेटा बता सकते हैं। जैसा कि ये माइक्रोसॉफ्ट, ये ऑफिस वाली हो गई, ऑफिस वाले तो काम आ ही जाएगा। कैप कट हो गया, जूम हो गया, थ्रेड्स हो गया, एडोब फोटोज एक्सप्लोजर हो गया, फिर एटीएम हो गया, रीजल हो गया, डिस्कॉर्ड्स हो गया, और भी बहुत सारी ऐप जो जो आप ये ऐप यूज़ नहीं करते सबको सिलेक्ट कर लो और यहाँ पर आप उसको कर दो अनइंस्टॉल, जिससे भी आपका काफ़ी डेटा यहाँ पर सेव हो जाएगा। इससे भी काफ़ी ज़्यादा आपका डेटा सेव हो जाएगा। तो ये पूरी तरह से एनालिसिस करता है आपकी स्टोरेज को और फिर आपको सजेशन देता है ये कर लो तो आपका डेटा वहाँ पर सेव होता जाएगा, ठीक है। वापस वहीं जाएं मैंने स्टोरेज पे, ठीक है। उसके बाद आ गया नीचे डुप्लीकेट्स फाइल। अब आपके पास 308 एम बी की डुप्लीकेट्स फाइल है। अगर आप देखेंगे तो आपको बता भी देगा किसी किसी फोल्डर्स में है, क्या क्या है, सब आपको यहाँ पर खुद ही बता देगा। आपको उन सबको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। सबको सिलेक्ट कर लो, सबके सिंगल सिंगल ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाएंगे और आपको डिलीट फाइल पे क्लिक कर देना है तो वो डिलीट हो जाएगा। तो वहाँ से भी आपकी जो स्टोरेज है थोड़ी फ्री हो जाएगी। उसके बाद आ रहा है लार्ज फाइल। आपके पास कुछ ऐसी लार्ज फाइलें हैं जो बहुत बड़ी हैं, आप देख सकते हैं सारी बड़ी बड़ी वीडियोस हैं, सब आपको यह बता रहा होगा, जरी मेरी यूट्यूब की वीडियोस हैं, सब आपको ऑटोमेटिक उसने ले लिया है यहाँ पर, ठीक है। सब उसने ऑटोमेटिक ले लिया है। तो आपको बस कुछ नहीं करना है, आपको बस यहाँ जाना है, सेलेक्ट ऑल कर लेना है और यहाँ से डिलीट पे क्लिक कर देना है, तो सब आपका यहाँ पर डिलीट हो जाएगा और आपकी स्टोरेज मैक्सिमम यहाँ पर फ्री हो जाएंगी। आप देख सकते हैं इतना कुछ दिखेगा। और अगर आपको कुछ लगता है आपके काम का तो आप उसको छोड़ सकते हैं। आपको लग रहा है नहीं यार ये मेरे काम का है तो आपको उसको छोड़ दो, वाली वीडियो छोड़ दो या वाले जो भी चीज़ें आपको चाहिए उनको अनसेलेक्ट कर लो और बाकी आप डिलीट कर लो, क्योंकि एक बार जो डिलीट हो जाएगा वो दोबारा वापस नहीं आएगा। तो वो डिलीट करने से पहले एक बार डेटा को अच्छे से रिव्यू कर ले, डिलीट करने से पहले अपने डेटा को अच्छे से रिव्यू कर लें एंड then finally उसको आप यहाँ से यहाँ से डिलीट कर दें, ठीक है।
क्योंकि वो कोई आपका रिसाइकल बिन में नहीं जाएगा, डायरेक्टली परमानेंट डिलीट होगा। अब उसके बाद है ऐप कैचेस, मतलब कि ऐप के अंदर डाटा कौन कौन सा है ये, पर ये यहाँ पर नहीं दिखाएगा क्योंकि अगर आपने यहाँ से डिलीट कर दिया तो कुछ ऐप्स आपकी क्रैश हो जाएंगी। अब ऊपर से देखें तो अभी नीचे नीचे भी मेरा देख सकते हैं 99 से 74% पे आ गया है। अब यहाँ पर बात करें और क्या क्या चीज़, जैसे कि यहाँ पर दिया इमेजेस पे। अब इमेजेस मेरी हैं nine point seventy seven G B की। आपको यहाँ पर इमेजेस को रिव्यू कर लेना है, कौन कौन सी इमेज आपको नहीं हटानी है वो हटा दो, जो रखनी है रख लो। उसके बाद है ऑडियो में, तो ऑडियो आपकी इतनी सारी हैं, जोन जोन की ऑडियो को रखना चाहे रख लीजिए, बाकी सबको डिलीट मार दीजिए। उसके बाद आएगा वीडियोस में, जो भी वीडियोस हैं उसको यहाँ पर आप मैनेज कर लो। देन वापस है डॉक्यूमेंट्स, जो भी डॉक्यूमेंट्स है आपके यहाँ पर आप मैनेज कर लो। फिर आ गया यहाँ पर इंस्टॉलेशन फाइल। इंस्टॉलेशन फाइल मतलब कि कुछ ऐसा डेटा जो कि इंस्टॉल होने का काम करता है, तो आपको अगर उनको चाहिए तो ठीक है, नहीं चाहिए तो उसको सीधा सीधा उठाओ और यहाँ पर डिलीट ऑल कर दो। उसके बाद आ गया यहाँ पर कंप्रेस फाइल, तो कंप्रेस फाइल में कुछ नहीं आ रहा। फिर ऐप डाटा, जो सबसे ज़्यादा डेटा खाता है ना, ऐप डाटा होता है। अब ऐप डाटा में आपको सारी ऐप्स मिल जाएगी, कौन कितना डेटा खा रहा है, और यहाँ पर आपको चाहें तो उसको साइज वाइज भी आप यहाँ पर उसको इनेबल और साइज वाइज भी उसको अरेंज कर सकते हैं। जैसा कि ये भी साइज वाइज अरेंज हो गया है, ये जैसे मेरा पावर डायरेक्टर खा रहा है, नोटिस स्टार, आउटलुक, स्टूडियो, ये सब आपको दिख जाएगा। और आपको लगता है कि यार ये कुछ ऐसा फालतू है, आप उसको यहाँ से अनइंस्टॉल कर दो और अपना डेटा यहाँ पर आप सेव कर सकते हैं। उसके बाद आ गया है यहाँ पर सिस्टम डेटा, जो कि सिस्टम एंड्रॉयड होता है। अदर फाइल्स जो होती हैं अभी देख रहे हैं, पहले ज़्यादा थी अभी कम हो गई। अदर फाइल्स मतलब जो ऐप का जो डेटा होता है ना वो अदर फाइल्स में आता है। जैसे कि मान लो कोई मेरी ऐसी ऐप है जो ज़्यादा डेटा खा रही है, नॉर्मल आपको एक आपको एक एग्जांपल के तौर पर बताता हूँ। अभी आप देख रहे हैं मेरा जो डेटा है अदर फाइल का seven point seven nine G B का है, और अगर मैं अभी ले जाऊँ किसी ऐप्स में, आपको ऐप्स के अंदर गया और मुझे एक ऐप्स को अनइंस्टॉल करता हूँ, लाइक लाइक मैं यहाँ पर कोई सी भी एक ऐप को अनइंस्टॉल करता हूँ आपके सामने, ठीक है। और आप उसके बाद देखेंगे उस डेटा को, दोनों में आपको फ़र्क नज़र आ जाएगा कि कितना ज़्यादा यहाँ पर फ़र्क हुआ। डायरेक्टली डायरेक्टली कोई फ़र्क हुआ। मैं कोई ऐप ऐसी देख लूँ जिसको मैं डिलीट करता हूँ और आपका वहाँ पर डायरेक्टली बताता हूँ। जैसे ये स्टोरेज वाली ऐप है, यूट्यूब वाली ऐप है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर गया, मैं सीधा इसको डिलीट नहीं कर रहा हूँ, इसके स्टोरेज में जाकर क्लियर डेटा कर दे रहा हूँ, ठीक है। सिर्फ मैंने क्लियर डेटा करा और कुछ नहीं करा, और इसकी साइज़ आप देखेंगे ऑटोमेटिक कम हो गई है। अब ऑटोमेटिक कम हो गई, वो नीचे चला गया। और अब आप देखेंगे मेरा स्पेस यहाँ पर, अगर मैं इसको वापस आके देखूँ तो आप देखना वहाँ पर स्पेस में कुछ ना कुछ फ़र्क दिखा होगा आपको। <clears throat> पॉइंट वन जी का फ़र्क लगा, पॉइंट मतलब सेवेंटी नाइन का था, आप सेवेंटी एट पे। ऐसे ही अगर अदर फाइल्स में जितनी भी ज़्यादा जो फाइलें होती हैं, जो डेटा थोड़ा बैकअप रहता है, वो सब उसके अंदर अदर फाइल्स में जाता है। धीरे धीरे आप उसको यहाँ से डिलीट करेंगे तो सब आपका यहाँ पर डिलीट होता जाएगा। तो इस तरीके से अदर फाइल भी डिलीट होती है। <clears throat> उसके बाद करें नेक्स्ट की आपको मिलेगा सिक्योर डेटा, सिक्योर्ड ऐप, आपको यहाँ पर उसको भी अनइंस्टॉल कर देना है, सिक्योर फोल्डर को भी, और आप यहाँ से डेटा आप अपना बता सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने मोबाइल में मैक्सिमम आपकी storage को यहाँ पर सेव कर पाएंगे या storage को फ्री कर पाएंगे। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो थैंक यू सो मच। देखिए आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक जरूर करें, और आपको लगता है कुछ कमी है मेरी वीडियो में तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो रिलेटेड या कुछ भी आप डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या फिर डायरेक्टली इंस्टाग्राम या फेसबुक पर डीएम करके भी पूछ सकते हैं। सबसे जरूरी चीज, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज यार चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट यार सबसे पहले आपको मिले और हो सके मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर लेना। तो थैंक यू।